Hello everyone, computer guru hub में आपका स्वागत है। मैं हूं sumit kumar nager और आज जो हम टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वो है आपकी क्लास का मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, जिसका आप सबको इंतज़ार था, जिसके लिए मेरे सारे स्टूडेंट वेट कर रहे थे कि हम python के ऊपर कब काम करेंगे। तो अब टाइम आ गया है और हम अपना क्या है python का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये कोर्स हम बिल्कुल बेसिक से लेके हम एडवांस तक करेंगे। तो उसके लिए आज सबसे पहला जो चैप्टर है, जो सबसे पहला टॉपिक है, उसके ऊपर काम की करते हैं। जैसे तो सबसे पहला जो आपका चैप्टर है वो है गेटिंग स्टार्टेड विद python. तो इसके अंदर हम कैसे क्या कर सकते हैं python के बारे में मैं आपको बता दूं, ये बहुत ही बेसिक लैंग्वेज है जिसको आपको, जिसमें प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको कोई एक्सपर्ट होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको सिंपल इंग्लिश भी आती है तो भी आप प्रोग्राम कर सकते हैं। और ये प्रोग्रामिंग जो है बहुत इजी है, जिसको बनाया गया था जो पहले हमारे पास बेसिक जो प्रोग्रामिंग होती थी, बेसिक लैंग्वेज होती थी, जिसके अंदर आपका जो है, जो लेटर ऑन जाके जो हमारी डॉट नेट बनी, तो बेसिक को, बेसिक के फीचर डॉट नेट में भी यूज़ किए गए। तो उन सबको काउंटर करने के लिए बहुत आसान सी लैंग्वेज बनी थी, वो थी हमारी python. तो सबसे पहले अगर पाई python का अगर मैं नाम लूँ तो python का देखोगे तो उसके सामने सबसे पहले आपके सामने ये जो होता है एक ऐसा स्नेक दिखेगा। python, python का मतलब स्नेक ही होता है और इसी चीज़ को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है python को। तो इसको सिंबल इस तरीके से रिप्रेजेंट करने का और इसका नाम रखने का तरीका, क्यों इसका नाम python रखा गया, तो इसके लिए सबसे पहले तो जो था, क्योंकि python जो होते हैं वो काफ़ी फ्लेक्सिबल होते हैं, किसी भी तरीके से मूव कर सकते हैं। सेम फीचर जो हमें python जो है वो लैंग्वेज प्रोवाइड करवाती है। इसके अंदर आप जैसा चाहे वैसे काम कर सकते हैं, आप बहुत छोटा सा कोड लिखकर बहुत बड़ा सारा काम कर सकते हैं और इसको सीखने के लिए, समझने के लिए कोई एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये python का जो है बेसिक लोगो होता है और python दिखने में रियल में ऐसा दिखता है। तो उसके बाद ये था python के बेसिक के बारे में। तो उसका नेक्स्ट स्टेप है जो हम करेंगे कि अगर आप python करनी है तो आप उसको Download कैसे करेंगे। तो अगर आपको python Download करनी है उसके लिए अलग-अलग प्रोसेस है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि उसको अब बाकायदा अगर आपको अपने फ़ोन पे काम करना है तो python से कैसे काम कर सकते हैं। पर सबसे पहले शुरू करते हैं, अगर आपके पास कंप्यूटर सिस्टम है तो python के ऊपर कैसे काम किया जा सकता है। तो python के ऊपर काम करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपने वेब ब्राउज़र में जाना है। मैं यहाँ पे ब्रेव यूज़ करता हूँ, उसके अंदर सबसे आपको पहले आपको गूगल यूज़ करना है।
जैसे ही गूगल सर्च करेंगे तो उसमें हम लिखेंगे python और जैसे ही python लिख के आपने सर्च कर देना है, जो सबसे पहली वाली वेबसाइट है python डॉट ऑर्ग की, ये हमारे पास आ जाती है। हम सबसे पहले यहाँ क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद हमें अगर python अपने सिस्टम के अंदर Download करनी है तो सबसे पहले कहाँ जाना पड़ेगा, हमें जाना पड़ेगा डाउनलोड्स के अंदर। डाउनलोड्स के अंदर आपके पास अगर विंडोज़ है, मैक operating system है या किसी और के लिए कोई भी और operating system है तो वहाँ जाके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ही जो हमारे पास आता है Download फॉर Windows, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो सिस्टम है वो Download हो जाएगा। पर इसके नीचे हमें स्पेसिफिकली इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है कि ये जो python है can not be used on Windows seven और अर्लियर। तो ये वाला सेटअप अगर Download करते हो तो आपके पास अगर विंडोज़ 8.1 या 10 होती है तो ही ये सॉफ्टवेयर रन करेगा। अगर आपके पास विंडोज़ 7 है तो आपने कैसे काम करना है, आपने जाना है view the full list of download, यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा नीचे जाएंगे। नीचे जाने के पास हमारे पास ये अलग-अलग सी रिलीज़ हैं, तो यहाँ भी देखोगे यहाँ से आपको पता नहीं चलेगा। तो उसके लिए हम और क्या करेंगे, उसके लिए हम दोबारा ऊपर जाएंगे और फिर हमें जो सर्च करना है वो यहाँ क्लिक करना है, looking for a Python for different OS, Python for Windows, आप यहाँ क्लिक कीजिए। उसके बाद जो हमारे पास है अलग-अलग रिलीज़ है, इसके ऊपर जो सबसे पहले रिलीज़ है जो 5 अक्टूबर 2020 की आई हो, उसके ऊपर लिखा हुआ है can not be used on Windows seven और अर्लियर, उससे पहले के operating system पे ये फाइलें नहीं चलेंगी। फिर आपको अगर विंडोज़ 7 यूज़ करते हैं तो आपको नीचे आना पड़ेगा। ये वाला जो एरिया है ये आपके लिए है। अगर आपको जिप फाइल में चाहिए और आपका 64 बिट का प्रोसेसर है तो भी ये फाइल काम चल जाएगी, अगर 32 बिट का है तो भी ये काम चल जाएगा। अगर आपको एग्जीक्यूटेबल इंस्टॉलर चाहिए तो उसमें इस तरीके से install हो जाएगा। वेब बेस्ड चाहिए तो यहाँ से आप Download कर सकते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट एग्जीक्यूटेबल जिप फाइल को Download कर देते हैं। एग्जीक्यूटेबल तो मैंने कर रखी है, तो जैसे मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे ये हमारी जो है जिप फाइल जो है ओपन हो गई है, Download हो गई है। ये हमारी जो है जिप फाइल Download हो गई। फिर आपने क्या करना है, आपने इसको ओपन करना है। ओपन करेंगे तो डायरेक्ट ये है जो आपका, इसको आप एक्सट्रैक्ट कर दीजिए। जहाँ मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ, तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए ये कहाँ पे हुई है, मेरे डाउनलोड्स में गई है, तो हम डाउनलोड्स में जाते हैं। तो यहाँ जो हमारी python थी, ये python जो हमने एग्जीक्यूट कर दिया है। और इसके बाद अगर मेरे को python रन करना है डायरेक्ट, तो हम क्या कर सकते हैं, हमें डायरेक्ट यहाँ क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट जो हमारी python जो है वो चल पड़ी है। इसके अंदर अगर हमें कोई प्रोग्राम लिखना है तो बेसिक मैं पहला प्रोग्राम लिखा देता हूँ, साइज़ बड़ा कर देता हूँ पहले इसका। यहाँ से गए प्रॉपर्टीज़ में फ़ॉन्ट, यहाँ से इसका साइज़ बड़ा कर देते हैं, आपको अब दिख जाएगा। तो मैं यहाँ इसका पहला प्रोग्राम लिख देता हूँ, प्रिंट।
हेलो, और डायरेक्ट एंटर करेंगे तो ये हमारी जो प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट हो गया है। अगर एरर चेकिंग का करते हैं तो यहाँ से ब्रैकेट हटा लेते हैं और एंटर कर देते हैं तो हमें ये प्रोग्राम दिखा देता है। जैसे हेलो में एक एरर है, जहाँ जिस लोकेशन पे एरर था उसने इसको एग्जैक्टली पिन पॉइंट कर दिया है। दोबारा इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो ये जो है हमारा प्रोग्राम जो है वो रन हो गया है। तो बेसिक मेथड ये है, इस तरीके से आप इसको रन कर सकते हैं। अगर उसके बाद अगर चाहिए आपको ये सॉफ्टवेयर install करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको यहाँ से एग्जीक्यूटेबल इंस्टॉलर install करना पड़ेगा। ये फाइल मेरे सिस्टम पे पहले ही है और जैसे ही आप इसको रन करेंगे तो आपके पास install आ जाएगा। इसको रन कीजिएगा। यहाँ पे ये मेरे ओके ओके हमने गलत वाली जो है Download कर दी है। तो यहाँ हमें इस, यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका इंस्टॉलर जो है वो Download करेंगे। python 3.8.6 हो चुका है Download, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से रन करेंगे। यहाँ से मेरे सिस्टम, मेरे कंप्यूटर में पहले install है, पर जैसे install का ऑप्शन आ जाएगा उसमें आपको कस्टमाइज़ करके सिलेक्ट फॉर ऑल यूज़र कीजिएगा। तो वो करेंगे तो आपके सिस्टम में क्या है वो चीज़ें install हो जाएंगी। एक बार रिपेयर करके मैं दोबारा install करके दिखा देता हूँ आपको। तो अब देखिए यहाँ पे जो है मेरी python जो है वो कंप्यूटर सिस्टम में install हो चुकी है। उसके बाद आपको python रन करना है तो आपने क्या करना पड़ेगा, अपने स्टार्ट पे क्लिक कीजिए, ऑल प्रोग्राम्स पे जाइए। जैसे ही आप नीचे आएंगे आपको यहाँ जो लिस्ट है उसमें python मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, I D L E को रन करेंगे और जैसे ही रन करेंगे तो हमारे पास जो है उसका प्रोग्रामिंग का शेल आ गया, जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, कोई भी प्रोग्राम लिख देते हैं। तो बेसिक दोबारा मैं वही आपको प्रिंट का प्रोग्राम लिख के दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ पे क्या कर देते हैं, यस कुछ भी टाइप कर लीजिए आप, जैसा ही है, जैसा भी टाइप करेंगे वैसा ही प्रोग्राम आपका जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर इसके अंदर भी अगर कोई भी मिस्टेक होती है तो जो कंपाइलर हमें चेक करना पड़ेगा, इसके अंदर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर डायरेक्ट लिखिए, एंटर मारिए, अगर एरर है तो एरर आ जाएगा, अगर आपका प्रोग्राम बिल्कुल ठीक है तो वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसकी प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। और आपका जैसे ये स्टार्टिंग पे अगर मान लो चाहे आपको अगर व्यूज़ अपना जो है व्यूज़ जो है वो छोटा या बड़ा करना है तो आप कहाँ जाएंगे, ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन में जाएंगे, कॉन्फ़िगर I D L E में जाके यहाँ से जो है आप अपना जो है फ़ॉन्ट स्टाइल और बाकी सारी चीज़ें जो है वो चूज़ कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ, यहाँ अप्लाई कर देते हैं, तो इसके हिसाब से हमारा जो है फ़ॉन्ट जो है वो चेंज हो जाएगा। और इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, बेसिकली जो है python के प्रोग्राम रन कर सकते हैं और इजी इस तरीके से उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं।
तो आज की वीडियो में इतना ही। तो आई थिंक आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा कि जो हम python programming है उसको अपने कंप्यूटर सिस्टम पे कैसे रन कर सकते हैं और उसके अंदर किस तरीके से काम कर सकते हैं। तो आई होप मेरे लेक्चर से आपका जो बेसिक है, जो पहला चैप्टर है गेटिंग स्टार्टेड विद python, वो कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाइएगा ताकि लोग जो है वो free education का फ़ायदा उठा सकें। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you all, thank you for watching.